दोस्तो जून बिल के बारे में बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आज पैमेंट जारी किया गया है उसकी जो अपडेट है मैंने दूसरे चैनल मुकेश टेग पर डाल दी है तो आप वहाँ जाकर देख सकते हो किन-किन जिलो का पैमेंट है वो बैंक में दे दिया है नहीं तो आप वैसे यूटूब पर जाके मुकेश टेग लिक लेना ठीक ना चैनल आ जाएगा और वहां से आप देख लेना किस चले का पैमेंट आज डाला गया ठीक है तो काफी साथियों के बार-बार मैसेज आ रहे हैं उन साथियों के आ रहे हैं कोलर मै से जिनका मई मा का पैमेंट आ चुका है देखो दोस्तों मैंने आपको पहले या कल या फर्शू बताये था कि वीडियो की मादम से कि आपका जून मा का जो बिल है 22 या 23 अगस्त के आसपास आपका पास हो जाएगा दोस्तों मैं तो इतना ही कहना चाहूंगा कि आप बहुत तो भाग साली है कि आपका मई तक का पैमेंट बूर्न रूप से कंपलिट हो चुका है लेकिन आप फिर भी थोड़ा देहरी नहीं रख रहे है ना तो वह भी साती है जिनका हवी माई मा का पैमेंट नहीं आया है ठीक ना तो आप तो बहुत आगे जा चुके हैं तो आपको गबराने की आव सकता है नहीं लेकिन उन सातियों का भी तो आने दीजिए आप ऐसा करिए 181 पर शिकायट डाल दीजिए आप फिर निश्चित हो जाईए फिर आपको टेंशन करने की आव सकता नहीं है ठीक यदि आप शिकायट नहीं करोगे तो सातियों में कहूंगा कि 10 या परियाप्त नहीं आता है ठीकना यदि बुजट परियाप्त आये तो सभी का जो बता है उसको एक सात अकाउंट में डाल दे लेकिन ऐसा होता नहीं है ठीकना कभी 15 जार का बचट पास कर देते हैं कभी 10,000 कभी 15,000 का इसलिए एक जिले के पैमेंट को बार बार जारी किया जाता है ठीक है तो इसके लिए आपको सिकाय दर्ज करनी पड़ेगी तब ही सातियों आपका जो पैमेंट है वो पैंडिंग में नहीं रहेगा और जैसे ही आपका जो अगस्त का पैमेंट या जो बिल है पास होगा तो आपका सुचना पोटल पे सम्मिट हो जाएगा ठीक है नहीं तो आप दिन में 26 बार सुचना पोटल को ओपन करोगे और चेक करोगे कि हमारा बिल पास क्यों नहीं हुआ है हमारे जिल्ले का हो चुका है ठीक है इसका कारण यही है कि जुलाई का बिल आपका इसी मैने में पास कर दिया जाएगा आप निश्चित रहना ठीक है बग जिलो का पैमेंट हो चुका है कुछ ही ना मातर जिले बचे हुए है जिनका पैमेंट आने वाड़ी तीन या चार दिन में पूनरोब से कंप्लेट हो जाएगा ठीक है तो चैनल को जरूर जाकर देख सकते हो मुकेस टैग ठीक है उसमें जो भी पैमेंट आया उसकी कर सकते हो पहले क्या कापी युवा भटकते थे कभी उदर जाते कभी उदर जाते थे कभी इमित्र पे भाग रहे थे कभी बैंक में भाग रहे थे तो मैंने उस समस्याओं को महसूस किया साथ ही हो क्योंकि मैं जब इस समस्याओं से पीड़े रह चुका हूं तो मुझे लगे तो जरूर सब्सक्राइब करना और कोई जरूरी भी नई है ठीक धन्यवाद है